समाजवादी पाइटी के राष्ट्रे महासेचिप राम गोपाल यादब अखलेश यादब के लिए पूरे तरीके से 2024 को लेकर बैकिंग करने में लगे हुए हैं जहां गुरुवार को सपाध्ध्यक्ष अखलेश यादब और राम गोपाल यादब मुंबई में इंडिया गठभंधन में शामिल होने के लिए पहुँचे तो यहां पर बसपस सुप्रियों मायवती को लेकर उन्होंने बड़ी बात कह दी दरसल एरपोर्ट से बाहर आते हुए जब राम गोपाल यादब से इंडिया गठभंधन में रहने को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने पहले तो सवाल से इंकार किया तो वहीं जब कहा गया है कि Republican Party of India की अध्यक्ष रामदास अठावले ने मायवती को NDA गठभंधन में शामिल होने के लिए ओफर दिया है इस पर भड़कते हुए राम गोपाल यादब ने कहा कि मायवती को हमारी जरूरत ही नहीं है हमें तो जरूरत है बतादी कि पिछले दिनों मायवती ने इंडिया गठभंधन समेथ NDA गठभंधन पर तीखा हमला करते हुए दे दिना दन ट्वीट किये थे मायवती ने ट्वीट करते हुए लिखाता है कि NDA वा इंडिया गठभंधन अधिकतर गरीब विरोधी जातिवादी, इंडिया गठभंधन सांपरदाइक, धन्ना सेट समर्थक वा पूझीवादी नीतियों वाली पाइटियां हैं जिनकी नीतियों के विरोधन BSP अनवरत स गठभंधन से सन 2007 की तरह अकेले आगामी लोकसभा सता चार राज्यों में होने वाले विधानसभा का आम चुनाव लगेगी, मीडिया बार बार धानती ना फैलाए, वैसे तो BSP से गठभंधन के लिए यहां सभी आतोर हैं, किन्तु ऐसा ना करने पर विपक्षी द्वारा खिसियाने बिल्ली खंभा नोची की तरह भाजपा से मिली भगत का आरोप लगाते हैं, इनसे मिल जाएं तो सेकुलर ना मिले तो भाजपाई, या घोर अनुचित तथा अंगूर मिल जाएं तो ठीक वरना अंगूर खटे हैं कि कहावत जैसी है, ये तो हो गई बात मायवत ठीकी, लेकिन अब यूपी में गठवन्दन को लेकर विपक्षी एक ताया बन पाती है, जैसा 2019 में देखने को मिला, ये आप देखने वाली बात होगी, बिल रिपोर्ट, यूपी तक